देखिए, मध्य प्रदेश को माफिया तंत्र के लोग सरकार चला रहे हैं और जिस तरह की हालात है कि ये खनन माफिया, रेत माफिया, शराब माफिया लोगों की जान लेने से भी नहीं घबरा रहे, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने सत्ता को खरीद के बनाया था और माफिया तंत्र इस समय सरकार चला रहा था और माफिया के फेंके हुए टुकड़ों पे बीजेपी के लोग पल रहे थे, चुनाव लड़ रहे थे और आखिरी तक खरीद फरोख्त करने के लिए जो पैसा चाहिए उसके इकट्ठा करने का काम कर रहे हैं। आज भी सरकार कर्ज ले रही है कि हम कर्ज लेंगे 2000 करोड़ का। आप मॉरल ड्यूटी क्या बनती है, सत्ता जारी है तो कोई कर्ज नहीं ले सकते और ना लेना चाहिए। और वही माफिया तंत्र को कैसे पैसा दे, वो माफिया तंत्र लोगों की जान लेके कैसे पैसा लूटे, पर यह ध्यान रखे माफिया तंत्र और वो अधिकारी जो इनके साथ मिली भगत कर रहे हैं, 3 तारीख के बाद माफिया के खिलाफ फिर अभियान चलेगा। सारे माफिया और वो लोग जो इन माफियाओं को साथ देते हैं, चाहे अधिकारी हो चाहे नेता हो, सब सलाखों के पीछे रहेंगे।